और चली अब बात करेंगे खबरे ताबरतोर की और चली इसी बीच एक बड़ी खबर मिल रही है पहले उसका रुख कर लेते हैं आजम खान को लेका शिवपाल यादव का बड़ा बयान सामने आया है जिसमें की आजम खान का उत्पीडन हो रहा है यह कहना है शिवपाल संग्यादव का बहुत जल्द आजम खान से मिलने जेल जाएंगे शिवपाल ने यह कहा यूपी में नए मोर्चे के गठन को लेकर शिवपाल का जवाब सही सामने आया है उन्होंने कहा सही वक्त पर सही जवाब देंगे कहीं न कहीं जो तमान नेता हैं वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि यूपी में नया गठबंदन या फिर यूपी में कुछ नया बदलाव हो सकता है क्योंकि हमने जैन चौधरी को भी सुना था उसमें भी उन्होंने यह कहा था कि नई राजनितिक दल की जरूरत है और कुछ इसी तरीकी की बात है शिवपाल सिंग्यादव कह रहे हैं और तमाम बड़े नेता मुलाकात कर रहे हैं देखिए अब क्या कुछ कहा है वो भी ज़रा सुनिया आजम खान को लेकर शिवपाल सिंग्यादव ने कि आजम सावक के साथ उत्पीडन लगाता दो साथ से ज्यादा हो गए जेल में हो रहा है मुकदमें पर मुकदमें मुकदमें पर मुकदमें तनी छोटी छोटी मुकदमें राजनितिक ब्यक्त पर लगाना उचित नहीं है उनका परिवार लगातार हमारे संपर्क में है और हम किसी दिन भी आज हम भाई से मुलाकाद करने जेड में सीतापुद जा सकते हैं